Hello everyone, welcome again, welcome to our YouTube channel UTUG Education. Myself Aman. तो देखिए आज की इस वीडियो में अपने करने वाले हैं Exercise 15A का पार्ट 2। इससे पहले वाले जो पार्ट है उसके अंदर अपने क्वेश्चन 1 2 3 कर चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 से। अगर आपने इससे पहले वाला वीडियो नहीं देखा तो आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। So Madhu work two and half hours on Monday, three one by four hours on Tuesday, two three by four hours on Wednesday. What will be the mean number of hours she worked on these days? तो सबसे पहले आपको मीन का फॉर्मूला पता होना चाहिए, जो कि अब मैं अपने जो इसका जो बेसिक है और जो फॉर्मूला है वो लास्ट वीडियो के अंदर अपने डिस्कस कर चुके हैं। तो मीन क्या होता है? तो mean is equal to sum of the observation divided by number of observation. तो सबसे पहले ये ऑब्जर्वेशन जो है इसका अपने सम कर लेते हैं। तो ये आपको गिवन है मिक्स फ्रैक्शन के अंदर, तो इसको सबसे पहले कन्वर्ट कर लेते हैं इम्प्रॉपर में। Two into two four, five by two, four into three twelve plus one thirteen by four, two into four eight, eight plus three eleven by four. अब इन सबको हमने ऐड किया। ऐड क्यों किया? क्योंकि ये नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस हैं। तो ऐड, ऐड करने के लिए देखिए हमें एलसीएम लेना पड़ेगा। तो 2 एंड 4 का जो एलसीएम होता है वो क्या होता है? 4 होता है। फर्दर हम क्या करते हैं, देखिए यहाँ पर हमने लिखा क्या, 4। अब 2 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 2, तो 5 इंटू 2। अगेन 4 से जब हमने डिवाइड किया तो आएगा 1, तो 13 इंटू 1। जो भी आपका क्वोशेंट आता है उसे हम मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, न्यूमरेटर से। प्लस 4 को जब हम डिवाइड करेंगे 4 से तो आएगा 1, 11 इंटू 1। तो 5 इंटू 2 हो जाएगा 10, 13 इंटू 1 हो जाएगा 13 और 11 इंटू 1 हो जाएगा आपका 11। सो यहाँ पर जब इनको सम करेंगे तो आपके पास आएगा 34 डिवाइड बाय 4। अब ये क्या है, टोटल आवर्स जो कि इसने इन 3 दिनों में काम किया। अब आपको बताना है मीन, तो मीन के लिए क्या करेंगे, number of sum of the observation divide by number of observations. तो यहाँ पर क्या करेंगे, 34 डिवाइड बाय 4 को किससे डिवाइड करेंगे हम, 3 से। तो देखिए अब डिवाइड में जब भी डिवाइड होता है तो हम क्या करते हैं, उसको रेसिप्रोकल कर देते हैं। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, 4 इंटू थ्री ट्वेल्व, मतलब अब देखिए ये क्या है, 34 divide by 4 divide by 3। 3 को हम क्या एज्यूम कर सकते हैं, 3 बाई 1। तो जो टर्म है वो रेसिप्रोकल हो जाती है, मतलब 34 by 4 multiply by 1 by 3। तो 34 into 1 34, 4 into 3 ये आपके पास हो जाएगा 12। इसे अगेन 2 के टेबल से कट करेंगे तो आ जाएगा 17 बाई 6। अगेन ये क्या है, एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, इसे हम कन्वर्ट कर लेंगे मिक्स फ्रैक्शन में, जो कि क्या हो जाएगा two five by six hours. It is your answer of question 4। Next देखिए students question number 5। Ayushree sat for 6 test and Ayana sat for 7 test. Their percentage score were ये इनके परसेंटेज स्कोर है और क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि दोनों में से किसके जो है वो मीन स्कोर ज़्यादा है। तो यहाँ पर देखिए आयुश्री ने कितने टेस्ट में दिया है, सिक्स में। तो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन जितने भी थे इनका ऊपर तो कर देंगे sum of observation divide by number of observation. अब सिक्स से क्यों डिवाइड किया है, क्योंकि आयुश्री ने कितने टेस्ट दिए हैं, सिक्स टेस्ट दिए हैं। तो यहाँ पर इनका जब हम सम करेंगे तो आएगा three hundred ninety two divide by six करने पर sixty five point three three. अब ये क्या है, मीन ऑफ आयुश्री। ओके, उसके बाद अगर अपन बात करें मीन ऑफ अयाना, तो इसके जो नंबर्स गिवन है इसका सम करके डिवाइड किससे करेंगे, डिवाइड करेंगे सेवन से, क्योंकि इसने नंबर ऑफ टेस्ट कितने किए हैं, यहाँ पर नंबर ऑफ टेस्ट हमें दिए हैं सेवन। तो यहाँ पर जब इसका सम करेंगे तो आपके पास आ जाएगा देखिए fifty two plus eighty seven plus sixty four plus fifty three plus seventy four plus eighty one plus eighty six divide by seven. तो सेवन करने पर आपके पास आंसर आ जाएगा four hundred ninety seven divide by seven. इसको डिवाइड करने पर seventy one is the mean of Anaya. तो यहाँ पर आपसे पूछा क्या है कि दोनों में से किसका ज़्यादा है, तो ये अनयाना का ज़्यादा है। ठीक है, आयुश्री का जो मीन है वो कम है। नेक्स्ट देखिए students question number six, find the mean of first ten odd numbers. अब आपको फर्स्ट टेन ओड नंबर्स का मीन फाइंड करना है। तो फर्स्ट टेन ओड नंबर्स क्या होते हैं, देखिए one three five seven nine eleven thirteen fifteen seventeen and nineteen. इनका सम करके डिवाइड किससे करना पड़ेगा, टेन से करना पड़ेगा। ऑब्वियस बात है क्योंकि फर्स्ट कितने नंबर हैं, टेन नंबर हैं, तो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितनी हो गई, ten. Sum of the observation जब हम इसको ऐड करेंगे तो आपके पास आएगा हंड्रेड। हंड्रेड डिवाइड बाय टेन, देखिए जीरो से जीरो कैंसिल, आपके पास आंसर क्या आ गया, ten is your answer. Okay, next देखिए students question number seven, if the mean of sixteen fourteen x twenty three twenty is eighteen. अब यहाँ पर आपको मीन की वैल्यू दे दी, मतलब एक्स बार की वैल्यू दे दी एटीन। ठीक है, फॉर्मूला ध्यान रखना है, X bar is equal to sum of observation divide by number of observation. अब नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितनी है देखिए one two three four and five. Number of observation हमारे पास क्या आ गई, फाइव। फॉर्मूला पुट करते हैं। देखिए अब मैं यहाँ पर आपको फॉर्मूला नहीं लिख रहा, आपको सब क्वेश्चन के अंदर फॉर्मूला जरूर लिखना है, वो कि क्या होता है, X bar is equal to sum of observation divide by number of observation. तो यहाँ पर एक्स बार की वैल्यू लिख दी eighteen, sum of observation sixteen plus fourteen plus x plus twenty three plus twenty divide by five. अब यहाँ से देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, एटीन इंटू फाइव क्या होता है नाइन्टी, इन्हें हम ऐड करेंगे, देखिए सिक्सटीन प्लस फोर्टीन ये हो गए thirty, thirty plus twenty three fifty three, fifty three plus twenty seventy three, तो ninety is equal to x plus seventy three. अब सेवेंटी थ्री देखिए इक्वल टू के उस तरफ जाएगा तो ये प्लस का उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। तो माइनस करने पर देखिए X is equal to ninety minus seventy three. तो माइनस करने पर आपके पास जो x का आंसर वो क्या आने वाला है, वो आ जाएगा आपके पास 17। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 क्या है, if the mean of x, x plus two, x plus four, x plus six, x plus eight is twenty four, find the x। बिल्कुल सिमिलर है, आपको मीन गिवन है, sum of the observation divide by number of observation count कर लेते हैं कितनी है, 1 2 3 4 एंड 5। बिल्कुल सिमिलर जैसा कि हमने सेवन्थ क्वेश्चन में किया था, बिल्कुल वैसे ही करेंगे। देखिए यहाँ पर लिख दिया हमने mean x plus x plus two plus x plus four plus x plus six plus x plus eight. तो यहाँ पर देखिए 1 2 3 4 एंड 5, तो ये क्या हो गए five x plus two plus four six, six plus six twelve, twelve plus eight twenty. अब यहाँ तक जो है आपने इजीली कर लेना है। अब यहाँ पर देखो डिवाइड में क्या है, number of observation cross multiply करेंगे, twenty four into five one hundred twenty. अब यहाँ से देखिए जो 20 है प्लस का उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। सो 120 minus twenty is equal to five x. यहाँ पर आ गया hundred is equal to five x. यहाँ से जो 5 है वो चला जाएगा डिवाइड में, हंड्रेड बाई फाइव मतलब एक्स की वैल्यू आपके पास क्या आ गई, x is equal to twenty is your answer. तो स्टूडेंट्स यहाँ पर एट्थ क्वेश्चन का जो आंसर है वो आपके पास क्या आ गया, 20 आ गया। नेक्स्ट है कि students question number ninth, Nisha secured 73, 86, 78 and 75 marks in 4 test. देखो चार टेस्ट के अंदर तो उसको इतने मार्क्स मिले। What is the least number of marks she can secure in her next test if the if she has leave the mean score to the 80 marks in 5 test. अब देखो क्या है, let the number is x, हमने नंबर क्या मान लिया, x मान लिया, ठीक है। तो उसका मीन स्कोर कितना था, 80। नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन देखो पहले 4 टेस्ट, उसके बाद में एक और ऐड हो गया तो कितनी हो गई, 5 हो गई। अब इन सबका ऐड कर देंगे प्लस एक्स, एक्स क्या माना, वो नंबर था जो कि उसमें ऐड करने पर आपका जो मीन आ रहा था वो कितना आ रहा था, 80। तो 80 इंटू फाइव फोर हंड्रेड। इन्हें जब हम ऐड करेंगे 73, 86, 78 एंड 75 को, ये हो जाएगा 312 प्लस एक्स, इक्वल टू के उस तरफ जाएगा तो हो जाएगा माइनस का, तो x is equal to four hundred minus three hundred twelve. Minus करने पर x की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, एटी, एटी, एटी एट मार्क्स। मतलब जो फिफ्थ एग्जाम उसने दिया उसके अंदर उसके मार्क्स कितने आए हैं, 88 मार्क्स आए हैं, तभी जो उसका मीन है वो कितना हो गया, 80 हो गया। ओके, नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 क्या है, the mean of 6 number is 24। देखिए 6 नंबर थे, मान लीजिए कोई भी 6 नंबर थे, 1 2 3 4 5 एंड 6, एज्यूम किया है ये 6 नंबर थे, उन 6 नंबर्स का जो मीन है वो क्या है, 24 है। 1 number is excluded, the mean remaining number become 22, find the excluded number. देखो कोई भी सपोज क्या करो कि 6 नंबर थे, उनका मीन क्या था, 24 था, ठीक है। अब उनका मीन 24 था, उनमें से एक नंबर निकाल लिया, ठीक है। अब करेंगे कैसे, mean is equal to sum of the observation divide by number of observation. तो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितनी आएगी, 6। मीन आपको गिवन है 24, मल्टीप्लाई करने पर सम ऑफ ऑब्जर्वेशन आ गई 144। ओके, अब यहाँ पर देखो, अगर अपने बात करें कि मान लीजिए पाँच नंबर, सिक्स नंबर थे, 1 2 3 4 5 6, मैंने 1 नंबर एक्सक्लूड कर दिया, मान लीजिए यहाँ से मैंने 4 जो एक्सक्लूड कर दिया, निकाल दिया, तो पीछे क्या बचे, 1 2 5 एंड 6। अगर मैं इन सब का सम करता हूँ, 1 plus 2 3, 3 plus 3 6, 6 plus 4 10, 10 plus 5 15, 15 and 6 21 आएगा, ठीक है। उसके बाद अगर मैं इनका सम करता हूँ, 1 plus 2 3, 3 plus 3 6, 6 plus 5 11, 11 plus 6, ये आपके पास आ गया 17। अब इसमें से अगर मैं माइनस करता हूँ तो आपके पास क्या आ रहा है, 4 आ रहा है, जो कि आपका क्या था, एक्सक्लूडेड नंबर था। बिल्कुल सिमिलर वे के अंदर हम क्या करेंगे, सम ऑफ द ऑब्जर्वेशन दोनों टर्म से निकाल लेंगे, इससे हमारे पास क्या आ जाएगा, एक्सक्लूडेड नंबर आ जाएगा। अब इसके अंदर देखिए सेकंड केस के अंदर आपके पास मीन क्या है, 22 है, लेकिन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन भी तो कम हो जाएंगी, कितनी हो जाएंगी, 5 हो जाएंगी, क्योंकि एक नंबर एक्सक्लूड हो गया, निकल गया, माइनस हो गया, ठीक है। तो 22 is equal to sum of observation divide by 5, 22 into 5 हो गया आपके पास 110। तो सम ऑफ ऑब्जर्वेशन जो कि 5 नंबर्स के लिए है ना, 5 नंबर्स के लिए हो गई 110 एंड 6 नंबर्स के लिए हो गई आपके पास 144। So excluded number is 144 minus 110 is equal to 34 is your answer. तो यहाँ पर जो एक्सक्लूडेड नंबर था वो क्या था आपके पास, 34 था। तो स्टूडेंट्स इसी के साथ जो आपकी वीडियो है यहाँ पर समअप हो रही है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर बाकी बचे हुए जितने भी क्वेश्चन हैं 15 ए के कंप्लीट कर देंगे। उसके बाद अपने एक्सरसाइज 15 बी भी करेंगे। अगर आपको कोई भी डाउट होता है, कोई भी परेशानी आती है, you so you can feel free and comment in the comment box and you can also join our Telegram group. अगर आपको पीडीएफ चाहिए, देखिए जैसे ही वीडियो खत्म होगा, ख़त्म होते ही आपको टेलीग्राम का जो ग्रुप है उसके अंदर, जो टेलीग्राम का चैनल है उसके अंदर इसकी पीडीएफ शेयर कर दी जाएगी। तो आप क्या करें, टेलीग्राम का जो चैनल है उसे ज़रूर ज्वाइन करें, वहाँ पर आपको टोटल पीडीएफ मिल जाएंगी। उसके अलावा अगर चैनल पे नए हैं तो देखिए सब्सक्राइब जरूर कीजिए, आपके ही लव एंड सपोर्ट के कारण ही अपना चैनल जो है वो ग्रो हो रहा है। तो आप अपना जो लव एंड सपोर्ट बनाए रखिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, वीडियो को लाइक जरूर करें। Thank you very much.